Hey guys, welcome back to our channel the Wheel Of Fortune 709 Tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया pick a card reading लेकर। और आज की रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि क्या है मैसेजेस आपके इनर सेल्फ की तरफ से आपके लिए। ओके, सो क्योंकि ये pick a card reading है, कार्ड्स मैंने आपके सामने रख दिए हैं। ये है पहला कार्ड दी एम्परर, दूसरा है दी सन, तीसरा है दी एम्प्रेस। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। इनमें से एक कार्ड आपको सिलेक्ट करना है इंट्यूटिवली और फिर आपने देखनी है आपकी रीडिंग। ऑलराइट, I am sure आपने एक कार्ड पिक कर लिया होगा। अगर आपको और ज़्यादा टाइम लग रहा है तो आप वीडियो पॉज कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आराम से इन पर कुछ देर और मेडिटेट करिए और फिर देखिए कि कौन सा कार्ड आपको चाहिए, सिलेक्ट करना है, फिर इसकी रीडिंग आपने देखनी है। जनरल रीडिंग है गाइस, जनरल रीडिंग के जैसे देखना है आपने इसको। ये एक Timeless रीडिंग है, आप इसको कभी भी देख सकते हैं। genderless रीडिंग है, इसको कोई भी देख सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर जरा भी भेदभाव नहीं होता। तो आप किसी भी धर्म या जाति के हैं, फर्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग्स देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। ऑलराइट, और paid and free reading sessions के बारे में कुछ भी जानना हो तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, वहां पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। हमारे ऐप का लिंक मिल जाएगा, वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, मेल आईडी मिल जाएगा, तो वहां से आप कनेक्ट हो सकते हो। अगर आपको क्रिस्टल्स के बारे में जानना है, कोई क्रिस्टल बाय करना है for your personal life and professional life या आपकी स्पेशल जर्नी के लिए, तो उसके लिए क्रिस्टल्स भी आप देख सकते हैं। आपको क्रिस्टल में ब्रेसलेट्स भी मिल जाएंगे, इयररिंग्स भी मिल जाएंगे, पेंडेंट्स मिल जाएंगे, रिंग्स uh, मेरे पास नहीं है बट पिरामिड्स हैं, पेबल्स हैं एंड स्फेयर्स हैं। तो अगर आपको ये चाहिए तो आप वहां से बाय कर सकते हो, आपके नेम पर एनर्जाइज करके आपके घर पर वो भेज दिए जाते हैं। ओके एंड गाइज, हमारा अक्टूबर का जो फेस्टिवल है वो शुरू होने वाला है, 709 चैरिटी फेस्टिवल। तो आपके पास जो भी नए पुराने कपड़े हैं या आ, कुछ और सामान जो आप लोगों को देना चाहते हो, अगर आपके पास है, नया है पुराना है फर्क नहीं पड़ता, वो आप अपने पास संभाल कर रखें। अक्टूबर के मंथ में आपको हमें भेजना है और अगर भेजने में दिक्कत है तो हम भी हेल्प करते हैं अपनी तरफ से, तो कोई ना कोई आपके घर पे आएगा, वो सामान लेके जाएगा। ओके, तो कहने का मतलब ये है कि आप यूं ही वो कपड़े वगैरह जो भी है, कर्टन्स हैं या बेड शीट्स हैं, उनको फेंके नहीं, उनको संभाल के रखें। आ, हम वो आपसे मंगवा लेंगे और जिनको ज़रूरत है उन तक पहुंचा देंगे। ओके, चलिए गाइज, तो रीडिंग हमारी शुरू करेंगे। अब हम देखते हैं क्या कुछ आता है आपके इनर सेल्फ की तरफ से, आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। All the best. Hi guys, तो अगर आपने चूज किया है दी एम्परर के कार्ड को, तो चलिए देखते हैं आपके लिए क्या कुछ निकल कर आता है आज की रीडिंग में।
Three of Pentacles, Ace of Swords, Ace of Pentacles, Palace of Coins. Hmm. Okay. Hostilities, all tied up. All right, तो जिन्होंने भी दी एम्परर के कार्ड को चूज किया है, सिचुएशन कुछ ऐसी है उनके सामने कि मेहनत तो वो बहुत कर रहे हैं लेकिन उसका रिजल्ट वैसा नहीं मिल रहा। और ये मेहनत कहीं भी हो सकती है, चाहे उनके प्रोफेशनल लाइफ की बात करें चाहे पर्सनल लाइफ की बात करें। अभी तक जब उनको सक्सेस नहीं मिल रही थी तो उनको लगता था कि शायद क्लैरिटी नहीं है, मतलब क्लैरिटी चीज़ों की नहीं है, समझ नहीं आ रहा कि दिक्कत कहाँ है, इसलिए उनको सक्सेस नहीं मिल पा रही। क्लैरिटी मिलेगी तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। फिर ऐसा टाइम आया कि जब ये क्लैरिटी भी मिली लेकिन उसके बाद भी जो अबंडेंस वो चाहते हैं वो उनको रिसीव नहीं हो पा रही। तो बहुत हेल्पलेस सा महसूस कर रहे हैं कि आखिर क्या वो चीज़ है जिसकी वजह से जो चाहते हैं वो मिल नहीं रहा। जितनी मेहनत करनी थी करी, मैनिफेस्ट किया, मन्नतें मांगी, जितना बन पड़ता था वो किया, फिर ये कहां पर क्या है जो अटकता है।
जिन्होंने भी ये कार्ड सिलेक्ट किया है, ये पाइल सिलेक्ट की है, हो सकता है उनका बर्थ डेट ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स या एटीन हो या फोर हो सकता है, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थर्ड ये हो सकती हैं बर्थ डेट्स। नाम उनका जी एन पी जे इनसे शुरू हो सकता है या एंड हो सकता है। टी पी आर हम्म हाइट आपकी अच्छी होगी, five six seven, five eleven भी हो सकती है जितना कि मैं देख पा रही हूँ। और शायद आपने एक स्टोन पहन रखा है जो कि ग्रीन कलर का है। एग्जैक्टली मुझे नहीं पता कि वो क्या है, एवेंचरिन है, ग्रीन जेड है या पन्ना है, लेकिन कुछ तो आपने पहन रखा है। और हम्म आप दो दिन ना वो जो स्टोन आपने पहना है ना उसको निकाल के देखना, ठीक है? कुछ चेंजेस आते हैं या फिर नहीं आते, इसे निकाल के देखना उसको। मेहनती तो आप बहुत हो और जो मेहनत कर रहे हो, जहां मेहनत लगा रहे हो ना, वो सही है। मतलब जो डायरेक्शन आपने चूज करी वो सही है, जो क्लैरिटी आपको मिली है ना, वो क्लैरिटी मतलब वो क्लैरिटी ही है, वो भ्रम नहीं है, वो सही आपको क्लैरिटी मिली है कि जो रास्ता आप पकड़ो या जो डेस्टिनी है उसके बारे में जो जानकारी दी गई है ना वो सही है। बस आपका काम नहीं बन रहा, देख रही हूं मैं। Why queen of coins, the emperor, आपने एम्परर चूज भी किया है, एंड दिस सन। अच्छा, पहले ऐसे नहीं होता होगा शुरुआत में, है ना? शुरुआती दिनों में ऐसा होगा कि आपको इतना मिलता था जो आप एक्सपेक्ट भी नहीं करते थे। मतलब इतने से मेरा मतलब ये नहीं है छप्पर फाड़ के मिला, लेकिन जितना भी है आप, आपकी बहुत एक्सपेक्टेशंस नहीं थी कि ठीक ठाक है, मिल गया तो अच्छी बात है, नहीं मिल गया तो भी कोई नहीं, चलता है मेरे लिए।
है ना? तो उस वक्त आपको मिलता था। अभी जब सच में आपको उसकी नीड है, आपको लगता है फिर इतने की तो जरूरत मुझे है ही, चाहे वो प्यार हो, चाहे वो सहयोग हो, चाहे वो वेल्थ की बात करें हम या हेल्थ की बात करें हम, कुछ भी, मतलब जब उसकी नीड महसूस होने लग गई तब फिर ये कहीं ना कहीं कमी भी आने लग गई, उससे पहले नहीं था। तो एक तरीके से ये लगता है कि जब मुझे जरूरत नहीं थी तब तो यूनिवर्स दे रही थी वो सारी चीजें मुझे, अभी जब मुझे जरूरत है सेटल होने के लिए, स्टेबल होने के लिए, तब इतनी कमी क्यों आ रही है? एक्चुअली कमी रहने का रीजन भी यही है कि आपको नीड महसूस उसकी होने लग गई। जब हम किसी की आ, किसी चीज की जरूरत समझने लगते हैं ना, तो हमारे अंदर ये एनर्जी बैठ जाती है, काम करने लग जाती है कि हमारे पास ये चीज नहीं है। सी, जब आपको फर्क नहीं पड़ता था ना, तब आप इनफ थे, मतलब आपके पास है, ये वाली एनर्जी आपके अंदर थी, वो पनप रही थी और वही मैनिफेस्ट हो रही थी कि आप पर्याप्त हैं या आपके पास जितना आप चाहते हो उससे कहीं ज्यादा है, तो वही मैनिफेस्ट हो रहा था। और जहां पर आपको आवश्यकता महसूस हुई, इसलिए नहीं कि उसकी कमी हो गई थी, इसलिए क्योंकि या तो आपकी एज बढ़ी या आपकी जिम्मेदारियां बढ़ी, तो आपको लगा अब मुझे ज्यादा चाहिए, इतने से काम नहीं बन रहा, मुझे ज्यादा चाहिए, तो अब मुझे ज्यादा चाहिए, वहीं से कमी आ, की शुरुआत हो गई, क्योंकि आपके अंदर वो चीज आई कि मेरे पास कमी है। उससे पहले था ही नहीं कि कमी है। जब आपको लगा मेरे अंदर कमी है, तो वो जो कमी वाली एनर्जी है ना, वो ओवर पावर कर गई, ये हो गया। ठीक, यहाँ पर दो कार्ड्स हैं क्वीन ऑफ कॉइन्स के साथ, जो कि बताते हैं कि कहीं ना कहीं इस एनर्जी ने आपको ओवर पावर कर लिया, आपको जकड़ लिया, नहीं वाली एनर्जी। वो था इसलिए क्योंकि मुझे ज्यादा मिले तो मैं अच्छे से अपनी जिम्मेदारियां निभा सकूं, लेकिन ज्यादा मिले यानी कि कम है मेरे पास, वही दिक्कत हो गई, ऐसा हुआ। और मैं समझ रही हूँ आपकी बात, मुझे पता है अभी आप लोग बोलोगे कि अब जरूरत है तो क्या हम बोले भी नहीं, या क्या एम्बिशियस होना गलत है? बिल्कुल गलत नहीं है, लेकिन ये एनर्जी रखना, मैं इसलिए आपको बोल रही हूँ क्योंकि ये मेरे साथ हो चुका है। जब मेरे ऊपर इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं थी ना, तो चीजें बड़ी आसान थी। जब मेरे ऊपर जिम्मेदारियां आई तो मुझे लगा कि अब अब मुझे बहुत कुछ चाहिए क्योंकि मुझे मेरी फैमिली को देखना है, राइट? तो उस वक्त स्ट्रगल भी ज्यादा हुआ क्योंकि फिर वो लैक की एनर्जी में मैं चली गई, यानी कि मुझे इसकी कमी है, मुझे इसकी कमी है, मुझे इसकी कमी है, मुझे मम्मा को देखना है, पापा को देखना है, घर को देखना है, उनकी हेल्थ को देखना है, उनको किसी चीज़ की कमी नहीं होनी चाहिए, मुझे जिम्मेदारी पूरी करनी है। और सिर्फ यही नहीं होता, घर में और भी कई सारी चीज़ें होती हैं, राइट? अभी देखने में तो ये लगता है रोटी कपड़ा और मकान, लेकिन सिर्फ वो नहीं होता, और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, और जो रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा रहे हैं उनको पता होगा।
है ना। छोटी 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 चीजें होती हैं जो आप गिनवा नहीं सकते, लेकिन आपको वो फेस करना होता है। तो उस वक्त ना आपको लगता है अभी इतना और होता तो मैं ये कर देती, इतना और होता तो मैं ये कर देता, राइट। तो वो जो इतना होता यानी कि मेरे पास वो नहीं है, तो जो नहीं है ना वो ज्यादा पावरफुल हो जाता है, क्योंकि निगेटिविटी हमेशा ओवर पावर करती है आपको, ये है। तो ऐसी सिचुएशन में खुद को बैलेंस्ड बना के रखना, बस यही हमारा टास्क है, यही हमारी डिफिकल्टी है। इसीलिए बोलते हैं कि मेडिटेशन योगा करो तो, ताकि आप बैलेंस्ड रहो, क्योंकि ज़रूरतें तो आएंगी, लेकिन ज़रूरतों के आने की वजह से हम डगमगाए नहीं, क्योंकि हम डगमगाए यानी कि जो चीज़ हमारे पास है वो भी गई, फिनिश। ओके, आई होप कि मैं आपको समझा पा रही हूँ। तो ये तो आपकी करंट एनर्जी थी जो मैंने आपको एक्सप्लेन करी। अब मैं देखने वाली हूँ कि आपका जो इनर सेल्फ है वो आपको क्या बताने वाला है। सॉरी अगर मैंने बहुत ज़्यादा बोला, लेकिन मैं बस एक्सप्लेन कर रही थी ताकि रीडिंग आपको अच्छे से समझ आए एग्जैक्टली आपके साथ हो क्या रहा है, ठीक है ना। तो मैं यहाँ से कुछ कार्ड्स देखूंगी, लेट्स सी कि आपका जो इनर सेल्फ है वो आपको क्या जानकारी देना चाहता है ऐसे में। A difficult path is being revealed. Ask for help and learn that we are all connected. ठीक है, ये पहला कार्ड है, मैं इसको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी, हालांकि वैसे ही समझ आ गया होगा बहुत से लोगों को। Live in this world as a dreamer, create a future paradise. Alright guys, so क्या कह रहा है आपका इनर सेल्फ? आपका इनर सेल्फ ये कह रहा है कि अगर आप दूसरों से हेल्प मांग लेते हो ना तो उसमें आप नीचे नहीं हो जाओगे। ओके, हो सकता है ये चीज कहीं हो आपके अंदर कि आपको अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में किसी से शेयर नहीं करना, किसी से उपाय नहीं जानने, आपकी प्रॉब्लम है आपको खुद ही उसको सॉल्व करना है, ये चीज हो आपके अंदर। या तो इस वजह से होगी कि आप में थोड़ा ईगो है, या फिर इस वजह से हो सकता है कि आपको लगता है कि कोई हेल्प नहीं करेगा, या फिर इससे भी हो सकता है कि आपको लगेगा कि किसी के पास सोल्यूशन नहीं होगा। तो जो भी रीजंस रहे हों, आपको आपका जो इनर सेल्फ है वो ये बताने की कोशिश कर रहा है कि अभी ये जो सिचुएशन है ये इसी वजह से बनी हुई है क्योंकि यूनिवर्स ये चाहती है कि आप लोगों से मिलजुल कर रहो और हेल्प मांगो, हेल्प दो भी, करो भी और हेल्प मांगो भी। तो अगर आपका ये नेचर है ना, तो आप इसको बदलने की कोशिश करें। अगर आपने ये नेचर अपना बदला, आपने लोगों से हेल्प मांगी, डिस्कस किया इस बारे में, ट्रस्ट मी आपके ये जो ब्लॉकेजेस हैं ये खुद ब खुद हटते चले जाएंगे। दूसरा, आपका इनर सेल्फ जो मैसेजेस दे रहा है वो ये दे रहा है कि आपको फिर से एक ड्रीमर बनना होगा, यानी कि आपको विजुलाइज करनी होंगी चीजें। मान लीजिए ये आपके प्रोफेशनल लाइफ को लेकर है, आपको लग रहा है आप बहुत मेहनत कर रहे हो लेकिन उसका फल आपको नहीं मिल रहा, ठीक है, आप कहीं ना कहीं अटक जाते हो। तो ये जो अटकन है ये इस वजह से भी है कि कहीं ना कहीं आपके अंदर काफी ज्यादा अंधेरा हो चुका है। आप कुछ भी प्लान करते हो तो आपके अंदर कहीं ना कहीं ये चीज रहती है कि सक्सेस नहीं मिलेगी, क्योंकि नहीं मिली, पहले नहीं मिली, आपने बहुत कठिन परिश्रम किया लेकिन जैसा रिजल्ट आप चाहते थे वैसा आपको नहीं मिला। तो अब जब आगे की कुछ प्लानिंग करते हो ना, तो वही जो चीजें हैं, जो आपका एक्सपीरियंस है या मेमोरीज है ना, वो डार्क मेमोरीज जिसमें आपकी हार हुई, वो अभी के मैनिफेस्टेशन पर अपना प्रभाव डाल देती हैं। यानी कि कुछ भी आप शुरू करते हो या कुछ भी विजुलाइज करते हो ना, तो वो डार्क मेमोरीज ऐसा प्रभाव डालती हैं कि आपकी जो मैनिफेस्टेशन है वो पूरी नहीं हो पाती। मतलब आपका जो पास्ट है वो कहीं ना कहीं भारी पड़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि जब आप विजुलाइज करें, एक तो आपने विजुलाइज करना ही छोड़ दिया क्योंकि फिर से हार हो जाएगी, आपको ये लगता है कि मैं फिर से अगर विजुलाइज करती हूँ, ड्रीम देखती हूँ तो फिर से मुझे हार मिलेगी, तो इस वजह से आपने विजुलाइज करना छोड़ दिया। और अगर करते भी हो तो निगेटिविटी उस पर हावी हो जाती है। तो ये कुछ चीजें आपको बदलने की जरूरत है। ओवरऑल एनर्जी ये कहती है, मैसेजेस ये कहते हैं कि लोगों से कनेक्ट होना शुरू करो। आप खुद को डिसकनेक्ट करके आप एक अपना वर्ल्ड बना के अकेले वहां पर नहीं रह सकते, आपको लोगों का संग लेना होगा। और अगर आप ये नहीं करते हो तो ये जो डिफिकल्टीज चल रही हैं ना, ये आगे चलती रहेंगी, क्योंकि ये सिचुएशन बनी है आपको कुछ सिखाने के लिए। तो अगर आप सीख, इससे सीख नहीं लेते हो तो वो चीज़ बनी रहेगी। ये बिल्कुल वैसे ही है कि आप अगर स्कूल में पढ़, जब आप स्कूल में पढ़ते थे, बाई चांस ऐसा हो कि अगर आपने कोई एग्जाम दिया, आपने उसको क्लियर नहीं किया, तो आपको उसी क्लास में फिर से डाल दिया जाता था, राइट? और ये नियम है और ये सही है, क्योंकि बच्चा अगर वो सीखा नहीं है और उसको अगली कक्षा में लेके जाएंगे तो कोई फायदा नहीं है उसका आगे बढ़ने का, जबकि उसको आता ही नहीं, अपने स्टैंडर्ड का ही नहीं आता था, अभी तो हायर स्टैंडर्ड में आ गया, तो क्या ये बच्चा क्या ही करेगा, क्या करने लायक बनेगा, राइट? तो वो चीज़ है। तो यहाँ पर अब इसको एक स्कूल के जैसे समझो लाइफ को, और ये आपकी क्लास है, यहाँ पर कुछ आपको सिखाया जा रहा है, समझाया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से, आप उसको नहीं समझ रहे। तो अगर नहीं समझोगे, डिस्कस नहीं करोगे, इस बारे में बात नहीं करोगे लोगों से, ये सिचुएशन ऐसी ही बनी रहेगी।
ओके, तो यहाँ पर आपका जो इनर सेल्फ है वो आपको ये मैसेजेस देना चाहता है कि एम्बिशियस होना गलत नहीं है, लेकिन एक चीज कि एम्बिशियस होते हुए वो कमी की एनर्जी को बनाए रखना वो गलत है। एक तो उस पर आपको काम करना है। आप एम्बिशियस हो, अच्छी बात है, अपने एम्बिशंस रखो और उसको मैनिफेस्ट करो, लेकिन कमी के साथ नहीं, क्योंकि जब कमी होगी तो उदासी होगी अंदर। ओके, अब इसको आपने प्रैक्टिस करना होगा। वो चीज है नहीं लेकिन महसूस करो कि वो है, और इसीलिए यहाँ पर ड्रीमर का कार्ड आया। जब आप इसको विजुअलाइज करोगे ना कि हाँ वो चीज है, मुझे देखना मिलेगी जरूर, ये कॉन्फिडेंस ये आपको बनाना होगा, ठीक है, और ये प्रैक्टिस से ही हो पाएगा। तो ये करो। दूसरा, लोगों से कनेक्ट हो, बात करो, शेयर करो। ओके, हाँ, उस ग्रुप के पास मत जाओ जहां पर लोग आपका मजाक बनाते हैं, उनसे बात मत करो, लेकिन क्या वही है दुनिया में और कोई नहीं है, बात करो, ठीक है। यस, तो ये थे आपके मैसेजेस। ये आपका इनर सेल्फ आपको बताने की कोशिश कर रहा है कि अगर इसी तरीके से आपने सारी चीजें खुद तक ही रखी, किसी से डिस्कस नहीं किया, किसी से हेल्प नहीं मांगी, और ऐसा हो सकता है कि कोई आपकी हेल्प करना चाहता हो और सिर्फ आप इसलिए हेल्प नहीं मांग रहे क्योंकि आप बोल रहे हो कि मेरे उसूल है, मैं किसी से हेल्प नहीं लेती या लेता, तो आप हेल्प लो फिर उनको दे देना, है ना। संग ऐसे ही बनता है, कहीं ना कहीं किसी ना किसी से तो कनेक्ट होना पड़ेगा। तो शुरुआत अभी से करो। ओके, ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो और आपको इससे क्लैरिटी मिली हो। अगर पसंद आई है तो एक्सक्यूज मी, तो ज़रूर इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और हाँ, मैंने आपको बोला था कि आपने एक स्टोन पहना हुआ है, वो आप ज़रा उतार कर देखना दो तीन दिन के लिए, तो देखिए क्या रहता है। और इसके अलावा यहाँ से मैं आपको बता देती हूँ कि कौन सा क्रिस्टल आप पहन सकते हैं जो कि आपको हेल्प करेगा। सिट्रीन आप पहनो। Are you lacking confidence? What you find difficult to accept about yourself? ऐसे इस तरीके के इसमें हैं मैसेजेस, आप स्क्रीनशॉट ले लो, आप खुद पढ़ लेना। क्या ये चीजें हैं आपके साथ? अगर हैं तो आप ये वाला जो क्रिस्टल है ये पहन सकते हो, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करिए तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much. Hi guys, तो अगर आपने चूज किया है द सन के कार्ड को, तो चलिए देखते हैं आपके इनर सेल्फ की तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। तो पहले मैं देखूंगी आपकी करंट एनर्जी क्या है, क्या सिचुएशन है, आप क्यों ये रीडिंग देखने के लिए आए हैं आज, और फिर देखते हैं क्या आपके लिए गाइडेंस होगा या आपके इनर सेल्फ के मैसेजेस क्या होंगे। Okay, King of Wands. Mm-hmm. Just a minute guys, card नीचे गिर गया।
Okay, page of cups, hmm, magician भी है यहाँ पर। Okay, thinking man, 46, 24, 42, woman holding a coin. Alright, तो यहाँ पर जो सिचुएशन बन रही है वो क्लैरिटी को लेकर है। किसी से आप अभी अभी कनेक्ट हुए हो या फिर हो सकता है रिश्ता पुराना हो। आम, आपको जानना है कि ये जो भी व्यक्ति है वो आपसे कनेक्ट क्यों हो रहा है या फिर क्यों कनेक्ट हुआ था। क्या इस व्यक्ति को आप में कोई फायदा नजर आ रहा है या सच में इसके मन में आपके लिए सॉफ्ट कॉर्नर है? ये है आपका सवाल। हम्म, जानना चाहते हो इंटेंशन क्या है। जिन्होंने भी इस पाइल को चूज किया है, राशियों की अगर मैं बात करूं तो कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस हो सकते हो आप लोग, या लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस। और एज आपकी कुछ ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी, थर्टी फाइव, कुछ लोगों के लिए फोर्टी टू भी हो सकता है, ट्वेंटी फोर भी हो सकता है, फोर्थ भी हो सकता है। एंड, uh, हम्म, आप एक ऐसे इंसान हो जिसने बड़ी मेहनत से खुद को बनाया है, किसी की हेल्प नहीं ली, अपने दम पर ही किया जो भी किया, जबकि आपकी फैमिली में कोई भी ऐसा नहीं था। मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जिनके फैमिली में ही सभी लोगों का स्वभाव ऐसा रहा है कि मेहनत करके वो कुछ उन्होंने बन के दिखाया। आपकी फैमिली में आई थिंक आप अकेले हो जिसने खुद के लिए स्टैंड लिया या खुद की एक पहचान बनाई, इमेज बनाई। तो काफ़ी पावरफुल हो, आपका ऑरा ऐसा है कि कोई भी आपसे अट्रैक्ट होता है, आपसे बात करे, दो बारी बात कर ले तो बस इम्प्रेस हो जाता है और काफ़ी कॉन्फिडेंट हो दिख रहा है। तो ये भी एक बड़ा रीज़न है कि जब भी कोई आपसे बात करता है आपको थोड़ा शक होता है कि ये क्यों बात करने के लिए आया या आई, इंटेंशन क्या है। और थोड़ा ट्रस्ट इश्यूज भी हैं आपके अंदर, वो भी मैं देख रही हूँ। और एक्सपीरियंस भी आपका ऐसा रहा है इस कार्ड के साथ कि जो भी लोग आपसे कनेक्ट हुए आपको बाद में पता चला कि किसी ना किसी फायदे की वजह से कनेक्ट हुए थे। तो इनके केस में भी आपको वही लग रहा है। हालांकि बहुत इमोशनल आप भी नहीं हैं इनके लिए, लेकिन हाँ वही है, आप किसी को अपनी लाइफ में लेकर आ रहे हो तो जानना चाहोगे कि रीज़न क्या है। इमोशनल आप नहीं हो, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप धोखा देने वाले हो, बट इनको लेकर आपको लग रहा है कि ऐसा तो नहीं कि कोई प्लानिंग बनाई हुई है, प्लान करके मेरी लाइफ में आए हैं, आ, ये सब कुछ है यहाँ पर। हम्म, कुछ कार्ड्स और भी देखते हैं। हम्म, three of swords, king of coins. हम्म, यही है, पीठ पीछे कुछ हो रहा है ऐसा आपको लग रहा है। <clears throat> ये देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स, यही है। किसी रिश्ते में आप जा रहे हैं, शादी का रिश्ता है, दिख रहा है, शादी करने का सोच रहे हैं, किसी ने आपको प्रपोज किया है, तो आप समझ नहीं पा रहे हो कि क्या ये यही है वो व्यक्ति जिसके साथ में आपको आगे बढ़ना है या फिर आप किसी धोखे में हो। यस, हम्म, तो सही भी है इसकी इंक्वायरी करना। तो चलिए देखते हैं। आपको झूठ बिल्कुल भी पसंद नहीं। अगर झूठ है किसी रिश्ते में तो उस रिश्ते को आप खत्म करना ज्यादा अच्छा समझोगे, भले ही आप किसी से इमोशनली ही क्यों ना जुड़े हों। यहाँ तो इतने इमोशंस मुझे नहीं दिख रहे <coughs> क्योंकि लाइफ का एक्सपीरियंस ऐसा रहा है कि आप बहुत जल्दी आप डूब नहीं जाते किसी के प्यार में या किसी भी कनेक्शन के लिए पूरी तरीके से ऐसा नहीं है कि डेडिकेटेड हो गए। तो यहाँ तो आप समझदारी से काम दिखा रहे हो, लेकिन अगर इमोशंस भी होते, इमोशनल भी आप किसी के लिए होते, तब भी I think आपका नेचर ऐसा है कि अगर आपको पता चले कि सामने वाले ने आपको झूठ बोला तो आप तुरंत वो रिश्ता खत्म कर दोगे, आप किसी को एंटरटेन नहीं कर सकते, ऐसा है। Let's see आपका इनर सेल्फ क्या कहता है आपको।
ऑल राइट, आप चाहें तो पाइल नंबर वन भी देख सकते हैं, हो सकता है वो भी आपसे रेजोनेट करे। हम्म, ऑल राइट, तो आपकी सिचुएशन के लिए जो मैसेजेस हैं, जो आपका इनर सेल्फ आपको मैसेजेस दे रहा है, वो ये है कि आप कोई कमजोर व्यक्ति नहीं हो जो इस सिचुएशन के बारे में इतना सोचो। आपको पता है कि आपको क्या करना है और किसी भी सिचुएशन को चेंज करना, आपके फेवर में लेना, या आपको क्लैरिटी चाहिए किसी चीज के बारे में, तो क्लैरिटी पाना इतना मुश्किल नहीं है। आप मैजिकल हो, आप एक तरीके से ये मैजिशियन की एनर्जी है। आपका ऑरा ऐसा है, आपको भगवान ने बनाया ऐसा है कि आप जो चाहो वो मैनिफेस्ट कर सकते हो। आप वही है ना, मैंने शुरुआत में ही आपको बोला, आप बहुत पावरफुल हो। आप आपकी फैमिली में अकेले हो, किसी ने इतना बड़ा इस तरीके से इतना साहस नहीं दिखाया, इतना बड़ा कदम नहीं उठाया खुद की इमेज को बनाने के लिए, खुद की पहचान को बनाने के लिए, अपनी आइडेंटिटी को बनाने के लिए किसी ने भी इतना बड़ा कदम नहीं उठाया। आपने किया, ये आपके दम पर किया, तो आप बहुत पावरफुल हो और कहीं ना कहीं जो Angels हैं वो आपको हर वक्त प्रोटेक्ट करते रहते हैं। ऐसा नहीं है कि ये लोगों ने पहले भी ट्राई नहीं किया आपका फायदा उठाने का, लेकिन उन्होंने हमेशा आपको प्रोटेक्ट किया है। जो आपके Angels हैं, लोगों ने फायदा उठाना चाहा लेकिन आपके Angels ने आपको प्रोटेक्ट किया। तो अभी भी प्रोटेक्शन है और आप बहुत पावरफुल हो। आप चाहोगे तो क्लैरिटी आपको मिल जाएगी। अगर इस सिचुएशन में आपको क्लैरिटी नहीं मिल रही है ना, तो पता है रीजन क्या है? रीजन ये है कि आपको ये अच्छा लग रहा है, ये जो भी व्यक्ति है। मैं ये नहीं कह रही कि इमोशनली आप इन्वॉल्व हो इस व्यक्ति के साथ, लेकिन वो आपको अच्छा लग रहा है। तो आपका मन क्या कह रहा है कि मतलब दो तरीके की बातें चल रही हैं। एक तरफ आपको लग रहा है कि ये मुझे धोखा तो नहीं देगा या देगी, दूसरी तरफ आपका मन कह रहा है कि भगवान ऐसा ना हो, मतलब मुझे आगे चलकर यही पता चले कि ये धोखेबाज नहीं है। तो दो तरीके की चीजें हैं। That's why आप जो क्लैरिटी चाहते हो ना, वो क्लैरिटी आपको नहीं मिल पा रही। तो पहले तो अपने पावर में आओ, जो आप हो वो याद करो कि आप क्या हो, क्या थे आप अभी तक जो लाइफ के डिसीजंस लेते थे वो कैसे लेते थे, ठीक है, तो अगर अभी हाल फिलहाल में इस व्यक्ति को लेकर आपके मन में शक है तो बस उस शक को सामने रखकर क्लैरिटी मांगो। ठीक है, मैनिफेस्ट करो, यूनिवर्स से कनेक्ट हो और क्लैरिटी चाहो। उसके साथ में ये मत सोचो कि यार काश ऐसा ना निकले। ठीक है, ये चीज आपको नहीं रखनी है। आपका इनर सेल्फ आपको बोल रहा है कि आप मैजिकल हो, आप बहुत पावरफुल हो, आपको ये रीडिंग भी देखने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन वही है कि थोड़े से आप अटक रहे हो, भटक रहे हो। दूसरा मैसेज आपके लिए ये है कि अगर ये नहीं करना चाहते हो, क्लैरिटी नहीं पाना चाहते हो, तो इस आधार पर भी आप कुछ डिसीजंस ले सकते हो कि सामने वाला क्या कर रहा है आपके जीवन में। अगर ये व्यक्ति जो आप कर रहे हो उसके लिए आपको मोटिवेट कर रहा है और कई सालों से आपके साथ है, आपको हमेशा मोटिवेट करता है, आपको रास्ता दिखाता है, तो ठीक है, फिर इस व्यक्ति को अपने जीवन में रहने दो। अगर आपको ये लग रहा है कि इस व्यक्ति की वजह से आप अपना काम नहीं कर पा रहे, अपना सोल पर्पस पूरा नहीं कर पा रहे हो, जिस तरीके से आप पहले एक्टिव थे उस उतने एक्टिव आप नहीं रह पा रहे हो, देन आपको फिर सोचना पड़ेगा कि आपको क्या करना है, क्योंकि कोई भी ऐसा व्यक्ति आपको आपकी लाइफ में नहीं चाहिए जो आपको डीमोटिवेट करे, जो आपकी एनर्जी आपसे खींचे। आपको ऐसे लोग आपकी लाइफ में चाहिए जो आपको एनर्जी दें, आपको मोटिवेट करें, आपके रास्ते में जो ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं उनको साफ करें और आपको आगे बढ़ने में हेल्प करें। तो अगर ये व्यक्ति आपको रोक रहा है, पीछे की तरफ खींच रहा है, चाहे वो कुछ भी हो, सामने से हो या एनर्जी लेवल पर हो, तो फिर आपको सोचना पड़ेगा। तो इस आधार पर भी आप फैसला कर सकते हो। आपको फैसला ही चाहिए करना है ना, आपको क्लैरिटी चाहिए ना, तो इस आधार पर ले लो। या तो ये तरीका अपनाओ या ये तरीका अपनाओ। अगर ऐसा हो रहा है कि ये व्यक्ति आपकी एनर्जी आपसे ले रहा है लेकिन आपको लग रहा है ये सही है, तो ये तरीका अपनाओ। ठीक है, और अगर आपको बहुत ज्यादा कुछ मतलब नहीं है इस व्यक्ति से तो ये वाला अपना लो। ऑलराइट, अगर इसके जाने से आपको कुछ खास फर्क नहीं पड़ता तो ये वाला अपना लो, अगर ऐसा है तो। ठीक है, तो आप कहने का मतलब ये है, आपके लिए मैसेजेस ये हैं कि आप बहुत पावरफुल हो, लेकिन वही है कि आपका पावर कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम हो रहा है क्योंकि दो तरीके की चीजें आपके माइंड में चल रही हैं। इसके बारे में पता चल जाए लेकिन ये सही निकले, इसके मैसेजेस ये ना आए कि ये गलत है, तो मैं तसल्ली में हो जाऊं। ये यहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है। जब आप कुछ मैनिफेस्ट करते हैं विथ क्लैरिटी करो, क्लैरिटी नहीं होगी तो आपकी जो प्रेयर्स हैं वो सही जगह पर नहीं पहुंचेंगी और फिर जवाब भी आपको नहीं मिलेगा। ओके, तो अब आप देखो आपको क्या करना है। ऑलराइट, और इसमें अगर कोई क्रिस्टल आपकी हेल्प कर सकता है तो वो मैं देखकर आपको बता सकती हूँ। आप वो क्रिस्टल ले सकते हैं और उसके साथ में मैनिफेस्ट कर सकते हैं। हम्म, Amazonite. Are you holding back something you need to say? The truth about a certain matter needs to be spoken. तो ऐसा कुछ है, अगर आप ये कार्ड का फोटो ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो और इसको पढ़ना कि अगर ऐसा कुछ आपको लगता है then amazonite will help you. तो ये इसका पेबल ले सकते हो या इसका ब्रेसलेट ले सकते हो, पेंडेंट या इयरिंग ले सकते हो, आपको मिल जाएगा। तो उसके साथ में अगर आप मैनिफेस्ट करेंगे तो थोड़ा जल्दी आपका काम बनेगा। ओके ऑलराइट गाइज, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. And guys, uh, मैं कुछ दिनों तक जो, uh, सारे वीडियोस हैं, जैसे कि जो करंट फीलिंग्स को लेकर वीडियोस हैं या जो सत्यवेद सात्यकी को लेकर वीडियोस हैं, वो इसी चैनल पर डालने का प्रयास करूंगी, क्योंकि, uh, मुझे जो पर्सनल रीडिंग्स हैं उनको थोड़ा और अच्छे से टाइम देना है। बिकॉज जो फीडबैक मैंने लिया था तो वैसे तो बहुत अच्छे अच्छे मैसेजेस आए हैं, लेकिन कुछ लोग असंतुष्ट हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि उनको और ज़्यादा टाइम चाहिए रीडिंग में, वो और ज़्यादा क्लैरिटी चाहते हैं, तो मुझे उनको टाइम देना पड़ेगा, भाई मेरी ड्यूटी है। तो अगर मैं उनको टाइम देती हूँ तो यहाँ पर मुझे थोड़ा कुछ तो, अ, इधर उधर चेंजेस लाने पड़ेंगे। तो सारे वीडियोस आपको इसी चैनल पर दिखेंगे। तो ऐसा हो सकता है कि सुबह और शाम आपको वीडियो मिले या फिर हर दिन एक एक वीडियो मिले, ऐसा होगा, ठीक है। तो आप मुझे बताना कि ये आपके लिए ठीक है या फिर नहीं, अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि जो लोग बुकिंग कर रहे हैं या जिन्होंने बुकिंग करी है, मैं चाहती हूँ मैं उनको थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम दूँ, अ, अच्छे से उनकी रीडिंग करूँ, जितना वो चाहते हैं टाइम लेना उतना टाइम मैं दूँ, ताकि वो संतुष्ट रहें। सो, अपनी तरफ से तो हालांकि मैं कर रही थी कोशिश, लेकिन अभी भी कुछ लोगों को बुरा लग रहा है, तो मैं, मेरा वही है कि मैं नहीं चाहती उनको बुरा लगे। <laughs> अभी वो आए हैं तो वो संतुष्ट होके जाएं, मेरा मानना ये है। तो मैं थोड़ा टाइम ज़्यादा लगाऊंगी पर्सनल रीडिंग्स में, चाहे वो फ्री रीडिंग्स हों चाहे वो पेड रीडिंग्स हों, मैं दूंगी टाइम अच्छा खासा। जब वो संतुष्ट होंगे उसके बाद ही रीडिंग छोड़ूंगी, ऐसा होगा। फिर अगला जो क्लाइंट है उनको देखूंगी। ऑलराइट, तो चाहती तो मैं यही हूँ कि आप लोग मेरा सहयोग करें, क्योंकि आप लोग मेरी फैमिली हैं। अगर आप लोग मेरा सहयोग नहीं करोगे तो मैं कहाँ जाऊंगी। <laughs> लेकिन फिर भी मैं आपसे पूछ रही हूँ, आप मुझे बताइएगा। Thank you so much. Hi guys, तो अगर आपने चूज किया है दी एम्प्रेस के कार्ड को, तो चलिए देखते हैं आपके लिए क्या कुछ निकल कर आता है, क्या कहता है आपका इनर सेल्फ। एंड गाइज, uh, सारे जो वीडियोस हैं 909 के वीडियोस, सत्यवेद सात्यकी के वीडियोस, वो सारे इसी चैनल पर आएंगे लगातार। हो सकता है एक दिन में दो वीडियोस आए, सुबह और शाम। तो आप, uh, बताइएगा कि कैसा रहेगा। एक्चुअली क्या हो रहा है ना, मैं चाहती हूँ कि जो लोग पेड रीडिंग्स ले रहे हैं या फ्री रीडिंग्स ले रहे हैं उनको मैं थोड़ा ज़्यादा टाइम दूँ, तो इन वीडियोस के चलते मैं उनको टाइम नहीं दे पा रही हूँ। तो अभी मैं फीडबैक लेती हूँ तो कुछ लोग ऐसे हैं जो थोड़े से असंतुष्ट रहते हैं, उनको लगता है थोड़ा ज़्यादा टाइम मुझे दे दो, मुझे क्लैरिटी दे दो। हालांकि अपनी तरफ से मैं कोशिश करती हूँ, लेकिन फिर भी अभी कुछ लोग हैं जो नाखुश हो जाते हैं, तो मैं नहीं चाहती कि वो नाखुश हों। <laughs> मेरा ये है कि रीडिंग लेने के लिए आओ तो संतुष्ट होके जाओ, आ, पूरी क्लैरिटी लेके जाओ। अभी फ़ोन कॉल सेशंस होते हैं उसमें तो आराम रहता है कि सीधा बात कर रहे हैं तो सीधा सीधा उसी वक्त मतलब क्लैरिटी उनको मिल जाती है, कोई मन में सवाल आया पूछ लिया। लेकिन मेल रीडिंग्स में व्हाट्सएप में भी अच्छा रहता है कि ऑडियो में भेजती हूँ ना तो उनकी तरफ से आ जाता है तुरंत, जो भी है डाउट है कुछ भी है। लेकिन मेल रीडिंग्स में सबसे ज़्यादा दिक्कत हो जाती है क्योंकि आप मेल करो फिर पता चलता है बहुत देर तक रिप्लाई नहीं आया, और फिर जब रिप्लाई आया तब मैं नहीं हूँ वहाँ पर अवेलेबल। तो सबसे अच्छा तो फ़ोन का ऑप्शन रहता है, कॉल सेशन सबसे अच्छा रहता है, लेकिन उसके बाद फिर व्हाट्सअप, फिर मेल रीडिंग्स। तो वही है कि मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। तो अभी लोग आते हैं, अपने चार्जेस देते हैं, कोई ऐसा तो नहीं है कि पैसा पेड़ पे उगता है, तो मेहनत से कमा रहे हैं, फिर प्रॉब्लम है इसलिए आके पे कर रहे हैं, तो वो चीज़ रहती है। तो मैं चाहती हूँ कि मैं उनको टाइम दूँ, उनको ऐसा ना लगे कि उनका जो भी उन्होंने चार्जेस दिए वो बर्बाद चले गए। तो इसलिए मुझे थोड़ा समेटना पड़ेगा काम, ऐसा है। तो ये करूँगी मैं, और आपसे चाहती हूँ कि आप लोग मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं खुशी खुशी ये काम कर सकूँ, वरना मुझे मेरा भी दिल दुखेगा। <laughs> ठीक है ना? ऑल राइट, तो चलिए देखते हैं कि जिन्होंने भी एम्प्रेस का कार्ड चूज किया है उनके लिए पहले तो करंट एनर्जी देखूंगी, फिर इनर सेल्फ की तरफ से क्या मैसेजेस है देखूंगी। ओके, टू ऑफ कप्स है यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक। तो आपने सुना ना मैंने क्या बोला, प्लीज़ मेरे साथ कोऑपरेट करें, सहयोग करें मेरा, मुझे ज़रूरत है आप लोगों की। <laughs> All right, Emperor, Knight of Swords, Knight of Wands दोनों ही आ गए, आग और हवा। हम्म जिन्होंने भी ये वाला पाइल सिलेक्ट किया है, राशि उनकी हो सकती है Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius.
हम्म। ओके, सैटर्न बहुत हावी है, सैटर्न की एनर्जी है, जस्टिस की एनर्जी है। ऑलराइट, तो आपके मन में एक सवाल रहता है हमेशा कि लोग बोलते हैं कि अच्छा करो तो अच्छा होगा, बुरा करो तो बुरा होगा, लेकिन आप जिन लोगों को देख रहे हैं फलते फूलते, वो वही हैं जिन्होंने कभी किसी का अच्छा किया ही नहीं, और जो लोग अच्छा कर रहे हों वो कभी फले फूले ही नहीं। तो ये क्या है? तो आपको बुरा लगता है ऐसे लोगों को आगे बढ़ते हुए देखकर, जो सारे गलत काम कर रहे हैं, लोगों को इंसल्ट कर रहे हैं, लोगों की परवाह नहीं होती है, स्वार्थी हैं, दूसरों को अब्यूज करते हैं, सारे गलत काम करते हैं, और उनकी जो तरक्की है वो ऐसे हो रही है चुटकियों में। वो कुछ भी करते हैं तो यूँ उनकी तरक्की होती है। और जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं, नियमों में बंधे हुए हैं, उनमें से एक आप भी हो। तो आप जहाँ थे आप वहीं पर हो। अगर आपकी ग्रोथ होती भी है तो ऐसे धीरे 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 करके। तो इसका क्या मतलब है? और इस सब को देखकर आपके मन में ये भी आता है कि मैं भी क्यों नियमों का पालन करूँ। कभी-कभी आता है गुस्से में कि मैं भी अब वही करूँगी जो गलत होता है, या वो करूँगा जो गलत है, क्योंकि उसी में अबंडेंस है, तो मैं क्यों इतने सारे नियम जो हैं उनको फॉलो करूँ। मुझे रिलेशनशिप को लेकर प्रॉब्लम है, मुझे करियर रिलेटेड इश्यूज हैं, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज हैं, इतनी सारी जिम्मेदारियाँ हैं, मैं अपनी ज़िंदगी जी नहीं पा रहा, जी नहीं पा रही, तो मेरी तो ऐसे ही लाइफ चली जाएगी, एक दिन मैं भी चली जाऊँगी, तो ये तो कहानी खत्म हो गई ऐसे ही। तो क्या मतलब है इस सब का? एक रिश्ता मांगा था, सच्चा रिश्ता, वो तक नहीं मिला। लोग भी छोड़ के चले जाते हैं, सच बोल दो तो बुरा लग जाता है। तो ये सब क्या है? हम्म, Ace of Cups, Ace of Swords, टेम्परेंस, बैलेंस नहीं बन पा रहा। अभी आप इमोशनल होते हो जब, तब अपना ये साइड आप एक्टिव पाते हो जहां पर आपको लगता है कि सबका भला करना चाहिए, सबके बारे में अच्छा सोचना चाहिए। लेकिन जब दिमाग से सोचते हो तो ये वाला जो साइड है जहां पर आपको लगता है कि किसी के बारे में मत सोचो, अपने बारे में सोचो, वो एक्टिव हो जाता है। तो समझ नहीं पा रहे हो कि कौन सा साइड सही है, किस तरफ जाना चाहिए। जब ये गुस्से वाला जो साइड है, जब गुस्सा होते हो तब कहते हो कि मुझे कोई अच्छा काम नहीं करना, मुझे सिर्फ मेरे बारे में सोचना है। तो उसके साथ में आगे बढ़ेंगे तो ठीक होगा या फिर इसके साथ में, क्योंकि देखने जाएं तो ये जो नैतिकता का जो साइड है आपका, वो कहीं ना कहीं अच्छा, को किसी से भी बात करोगे, जो लोग गलत कर रहे हैं ना वो भी बातें ऐसी करेंगे, हमें सबका साथ देना चाहिए, हमें सबकी समस्याओं के बारे में सोचना चाहिए, फिर करते कुछ और है। तो अगर ऐसे सुनने जाओ तो ये अच्छा है, लेकिन फिर उससे काम तो बन नहीं रहा। तो आप कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो, समझ नहीं पा रहे हो कि दिल की सुने या दिमाग की सुने। और फिर आपकी एनर्जी इतनी लो हो जाती है, कई बार आपको लगता है कोई आपसे बात ना करे और नींद बहुत आती होगी, या नींद नहीं आती होगी तो बेचैनी बहुत होती होगी, ऐसा लगता होगा कि बिस्तर पर पड़े रहें, कोई बात ना करे, कोई कुछ कहे ना और मेरे पास भी ना आए, ऐसा। सिर बहुत चकराता होगा, कई सारे सवाल आते होंगे मन में, क्या सही है क्या गलत है, ये सब चलता होगा, राइट? हम्म, समझ रही हूँ मैं। चलिए देखते हैं आपका इनर सेल्फ क्या कहता है इस बारे में। It's time for a change. <laughs> Have courage. Hmm. Alright guys, तो ये दोनों ही जो कार्ड्स हैं, यानी कि आपका जो इनर सेल्फ है वो आपको फाइट करने के लिए बोल रहा है। I think ये जो एनर्जी आपकी आई है ना आखिर में फोर ऑफ सोर्ड्स की, जहां पर मैंने आपको बोला कि आप बहुत ही लो हो जाते हो, लो एनर्जी हो जाती है, बात नहीं करना चाहते, आप किसी से कुछ डिस्कस नहीं करना चाहते, ये आपके लिए हेल्दी नहीं है। आप एक फाइटर हो और एक योद्धा हो और आपको बोला जा रहा है कि सी, uh, मैंने बहुत पहले ये कहीं तो कोटेशन पढ़ा था कि जब भी आपको ऐसा लगे कि ये चीज़ बदलनी चाहिए सोसाइटी में या इस दुनिया में, अगर आपके मन में ये चीजें आती हैं तो समझ जाइए यूनिवर्स आपसे कह रही है कि उसमें बदलाव लाओ। ओके, कहीं तो मैंने पढ़ा था बहुत पहले। <laughs> तो वही चीज है। तो अगर आपको ये चीज खटक रही है तो इसमें बदलाव लाने का काम आपका ही है। और अगर आप इस एनर्जी में जाते हो, आप सोचते हो कि छोड़ दो, मैंने सोचना ही नहीं है, मैंने किसी से बात ही नहीं करनी, और अंदर ही अंदर अगर आप घुट रहे हो, तकलीफ में हो, ये चीजें देख रहे हो, परेशानी हो रही है और आपने उसको अंदर ही भर रखा है, तो ये हेल्दी नहीं है, ना तो आपके लिए नहीं लोगों के लिए, क्योंकि आप जैसी सोच और भी कई लोग रखते होंगे। जहां तक मैं समझ पा रही हूँ, ये पाइल सबसे ज्यादा रेजोनेट करेगी उन लोगों से जो आज ये रीडिंग देखने के लिए आए होंगे, मुझे ऐसे महसूस हो रहा है। तो वही है कि अगर आपके मन में ये बदलाव करने की भावना है, अगर आपको लगता है ये चीज़ ऐसी कैसे है और इस, इसको चेंज करना चाहिए या इसको लेकर क्लैरिटी मिलनी चाहिए कि क्या सही है क्या गलत, तो क्लैरिटी पाने का काम और उसके बाद लोगों तक क्लैरिटी पहुंचाने का काम कहीं ना कहीं आपका ही है। ओके, तो आवाज उठाओ, बात करो, बोलो, ठीक है। मूवमेंट ऐसे ही बनता है, ठीक है ना। ये आपको बोला जा रहा है। ये चेंज अगर आपको चाहिए, अगर आपको लगता है कि ये ज़रूरी है, तो कहीं ना कहीं उसको, इस परिवर्तन को लाने का काम लोगों के बीच भी आपका ही है। अब आप इसको कैसे लाओगे वो यूनिवर्स आपको खुद बताएगी उस वक्त जब आप प्रयास करना शुरू करोगे। हो सकता है शुरू में आप फेल भी हो जाएं, लेकिन फिर भी आपको रुकना नहीं है। तो जब भी असफलता मिले समझ जाओ कि इससे कोई ना कोई सीख आपको मिल रही है। और वैसे भी आप चुप बैठ नहीं सकते, आप बोलोगे ही कभी ना कभी। आपके साथ है ऐसा, आप एक योद्धा हो। आपको अगर चुप कर भी दे कोई, आपको अगर कोई ये बोल भी दे कि युद्ध मत करो, तो कुछ टाइम के लिए तो ठीक है, लेकिन फिर एक दिन ना ज्वालामुखी फटेगा। तो ज्वालामुखी ना फटे <laughs> इसके लिए जरूरी है कि बहुत ज्यादा खुद को कंट्रोल मत करो। अगर इस बारे में आपको चर्चा करनी है तो आप चर्चा करो, किसी से कुछ पूछना है तो पूछो। अगर आपको लगता है कि कोई गुरु हैं, शिक्षक हैं, उनसे ये बात करी जा सकती है, तो आगे बढ़ो और बात करो और पूछो। बुक्स पढ़ो और क्लैरिटी लो। इसको हल्के में मत जाने दो, क्योंकि यहाँ से जैसे ही आपको क्लैरिटी मिलेगी वैसे ही और भी कई लोगों का ना भला होगा आपके साथ साथ। तो इस, इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करो, ओके। और अगर क्लियर करने की भावना होगी ना तो क्लैरिटी आपको मिलेगी, ट्रस्ट मी। आपको लग रहा होगा ना कहाँ जाऊं, किसके पास जाऊं, अभी आप मुझे पूछोगे कि हाँ मन में ये चीज तो है मैम, कहाँ जाएं हम। आप मन में इच्छा रखो, मैनिफेस्ट करो, आपके सामने खुद दरवाजे खुलेंगे। और ये मेरा खुद का अपना एक्सपीरियंस है, जिन जिन सवालों के जवाब मुझे चाहिए थे ना, मुझे मिले हैं। हाँ, हो सकता है तुरंत आपको ना मिले, लेकिन मिलेंगे जरूर, ठीक है। तो आपका इनर सेल्फ वही कह रहा है, दबा के मत रखो खुद को, बोलो, बात करो।
Are you caught up in drama? Act to free yourself, change and blossom again. तो अगर इन सारी चीजों में आप कहीं ना कहीं फंस गए हो ना, तो आप खुद को भूल रहे हो धीरे धीरे करके। आप ये नहीं हो, आपको वापस से खिलने की जरूरत है। मुरझाए हुए फूल नहीं हो आप, ओके? और ना आपको बनना है। सो, बात करो इस बारे में। अगर आपके घर वाले, आपके फ्रेंड्स आपको ये कहते हैं कि चुपचाप बैठी रहे, ज्यादा इस पे डिस्कस मत करो, बहुत टाइम वेस्ट मत करो, अपना काम करो, आगे देखो, तो नहीं, बोलो नहीं, मुझे जानना है ये क्या है और ये कैसे काम करता है, और जहां मुझे मौका लगेगा मैं पूछूंगी, मैं पूछूंगा, मेरा अधिकार है भाई, हमको स्वतंत्रता मिली है ये करने के लिए, ठीक है? तो पूछो, बात करो लोगों से, चुप मत बैठो। आपका इनर सेल्फ वही कह रहे हैं आपको, आप चुप बैठने वालों में से नहीं हो। अगर ये क्रिस्टल आप पहनेंगे तो इससे आपको बहुत हेल्प हो जाएगी। Do you have a broken heart? Are you feeling unloved? अगर आपको लगता है कि आपका दिल टूटा हुआ है, अगर आपको लगता है कोई आपको प्यार नहीं करता, समझता नहीं है, आपकी बातों को नहीं समझता, use this crystal. Okay, screenshot ले लीजिए। ऑलराइट गाइज, तो ये थी आपकी रीडिंग। I hope कि आपकी रीडिंग पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करिए तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video. God bless you. Bye bye.